तो दोस्तों Xiaomi बहुत ही जल्द दुनिया का फर्स्ट एक ऐसा स्मार्टफोन लॉन्च करने वाला है, जिस फ़ोन में आपको पॉपअप ड्रोन कैमरा देखने को मिलेगा और इस ड्रोन में दोस्तों 200 मेगापिक्सल का दो कैमरा लेंस होगा। इस ड्रोन को आप हवा में उड़ाकर 8 के वीडियो रिकॉर्डिंग और उसी के साथ डीएसएलआर जैसे फ़ोटो क्लिक कर पाएंगे। साथ ही साथ दोस्तों Xiaomi का इस नया स्मार्टफोन में 6000 थाउजेंड के बैटरी और उसी के साथ Qualcomm की तरफ से स्नैपड्रैगन 870 का चिपसेट देखने को मिलेगा, जो कि काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है। तो इस फ़ोन में आप Free Fire, PUBG, Call of Duty जैसे गेम अल्ट्रा हाई सेटिंग में भी खेल पाएंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Xiaomi का world first flying camera phone के बारे में, जैसे कि इस फ़ोन की प्राइस, लॉन्च डेट और कंफर्म स्पेक्स के बारे में, और साथ ही साथ ये भी बताऊंगा इस ड्रोन को आप कितना देर तक उड़ा सकते हैं और ये ड्रोन कितना डिस्टेंस कवर कर सकता है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप लोग जल्दी से इस वीडियो को एक एक लाइक कर दीजिए। तो दोस्तों इस फ़ोन में 6.67 इंच का full H D plus super AMOLED 120 hertz rate का फुल व्यू डिस्प्ले पैनल देखने को मिलेगा, जो कि एच डी आर टेन को सपोर्ट करता है। दोस्तों इस फ़ोन में आपको फ्रंट सेल्फी कैमरा देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि ड्रोन कैमरा को आप थोड़ा सा बाहर निकल कर फ्रंट सेल्फी कैमरा के लिए यूज़ कर पाएंगे। इस फ़ोन की बैक साइड में दोस्तों ट्रिपल रेयर कैमरा लेंस देखने को मिलेगा, जिसका मेन प्राइमरी लेंस होगा 200 मेगापिक्सल का, साथ में 5 मेगापिक्सल का डेप्थ और एक 5 मेगापिक्सल का माइक्रो लेंस देखने को मिलेगा। यहाँ पर दोस्तों अल्ट्रा वाइड एंगल के लिए कोई भी लेंस देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि इस फ़ोन की ड्रोन को आप हवा में उड़ाकर अल्ट्रा वाइड फोटो क्लिक कर पाएंगे। दोस्तों इस ड्रोन को एक बार फुल चार्ज करने पर आप लगभग 15 से 20 मिनट तक इस ड्रोन को उड़ा सकते हैं। इस ड्रोन को चार्ज करने के लिए आपको अलग से कोई चार्जर खरीदना नहीं पड़ेगा। जब तक ड्रोन मोबाइल फ़ोन के अंदर रहेगा ये ऑटोमेटिकली चार्ज हो जाएगा। तो चलिए और अब बात कर लेते हैं इस फ़ोन की प्रोसेसर और रैम रोम के बारे में। तो दोस्तों इस फ़ोन में Qualcomm Snapdragon 870 का चिपसेट देखने को मिलेगा, जो कि काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है। तो आप अगर हेवी यूज़र हैं, ज़्यादा देर तक गेम खेलते हैं तो आपके लिए बेस्ट चॉइस हो सकता है। बाकी इस फ़ोन में eight G B RAM, one twenty eight G B का इंटरनल स्टोरेज और twelve G B RAM, two hundred fifty six G B का इंटरनल स्टोरेज ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो चलिए और अब बात कर लेते हैं इस फोन की बैटरी के बारे में। उससे पहले भाई यार बहुत ही मेहनत से वीडियो बनते हैं, तो प्लीज़ यार आप लोग इस वीडियो को एक एक लाइक कर दीजिए। इस चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। तो इस फोन में सिक्स थाउजेंड एम एच का बैटरी देखने को मिलेगा, जो कि 33 वाट का फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है। दोस्तों आप लोगों को याद होगा कुछ दिन पहले वीवो Flying Camera phone के बारे में न्यूज़ आ रहा था और मैं आप लोगों को भी बताया था, और इसके ऊपर अब Xiaomi ने भी काम करना स्टार्ट कर दिया है। लेकिन अब देखना ये है कि Xiaomi का ये नया स्मार्टफोन कौन सा सीरीज़ में आता है, Redmi series या फिर MI series. आपको क्या लग रहा है आप मुझे कमेंट में जरूर बोलिएगा। इस फोन का डिजाइन काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम होने वाला है। बैक साइड में MI का लोगो देखने को मिलता है और डिस्प्ले में आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर भी देखने को मिल जाता है। और राइट साइड में वॉल्यूम एंड पावर बटन का सेटअप और लेफ्ट साइड में आपको सिम ट्रे का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। और अब अगर इस फोन की लॉन्च डेट के बारे में बात किया जाए और प्राइसिंग के बारे में बात किया जाए तो दोस्तों इस फोन का जो बेस वेरिएंट होगा, मतलब सिक्स जी वाला, उसका स्टार्टिंग प्राइस हो सकता है चालीस हज़ार से और अप टू जा सकते हैं पचास हज़ार तक। और Xiaomi का ये Flying Cam smartphone दोस्तों 2022 में सबसे पहले लॉन्च हो सकता है चाइना में। और दोस्तों ये जो वीडियो है ये कॉन्सेप्ट एंड प्रेडिक्शन पे बेस्ड है। Xiaomi की तरफ से कुछ ऐसा स्मार्टफोन डिजाइन किया जा रहा है और बहुत ही जल्द लॉन्च भी हो सकता है। बाकी दोस्तों जैसे मुझे इस फ़ोन के बारे में और ज़्यादा अपडेट मिलता है मैं आप लोगों को सबसे पहले बताऊँगा। तो आप लोग इस वीडियो को एक एक लाइक कर दीजिए, इस चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सएप पर भी शेयर कर दीजिए। और आप टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है।